नमस्कार दोस्तों, बरवड़ एकेडमी में आपका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन, अदाब, खैर मकतब है। मैं श्यामलाल बरवड़ आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, मैं रोजाना की भांति फिर से एक नए तथ्य के साथ आपके सामने हाजिर हुआ हूं। हमारा नया तथ्य है राजस्थान जीके। राजस्थान जीके को मैं लेकर रोजाना एक दो एक दो क्लासें लेकर आपके सामने हाजिर होता हूं दोस्तों। तो देखिए, राजस्थान जीके के संबंध में मैं कुछ तथ्य है, महत्वपूर्ण तथ्य है जो रिपीट होने वाले सवाल है, उनको लेकर आता हूं। बरवड़ एकेडमी में हमारे हिंदी साहित्य का इतिहास एवं हिंदी काव्य शास्त्र, पाश्चात्य काव्य शास्त्र, हिंदी व्याकरण और हिंदी शिक्षण विद्या विशेष रूप से संचालित है। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और देखें। मैंने आपको पहले भी बताया था कि इस चैनल पर जब आप पढ़ने बैठते हैं तो पेन और कॉपी जरूर लेकर बैठिए, आपको पढ़ने में बड़ी सहूलियत रहेगी। दोस्तों, ज्यादा समय ना खराब करते हुए मैं अपने टॉपिक पर आता हूं। मैं बात कर रहा हूं बीसलपुर बांध। बीसलपुर बांध बनास नदी पर अवस्थित है, ये आप याद रखें। और ये सवाल कई बार परीक्षा में आ चुका है। और बीसलपुर बांध वर्तमान में कहां है? तो टोंक में है, ये आप ध्यान रखना, ठीक है ना। बीसलपुर बांध कहां है? टोंक में है। बीसलपुर बांध किस नदी पर है? बनास नदी पर है। और बीसलपुर बांध से जो पानी है वो पेयजल के लिए काम में लिया जाता है। पेयजल एक बहुत बड़ी परियोजना है। बीसलपुर बांध पेयजल के लिए पानी काम में लिया जाता है और ये बनास नदी पर अवस्थित है और ये वर्तमान टोंक जिले में स्थित है। इतना आप ध्यान रखें बीसलपुर के बारे में। और बीसलपुर बांध के बारे में सवाल अक्सर राजस्थान जीके में पूछ ही लिया जाता है, कोई भी कंपटीशन में पूछ लिया जाता है। आगे मैं दोस्तों बात करूं तो राजस्थान के खारे पानी की जो झील है उनके बारे में बात करूं कि खारा पानी कहां से आया और किस प्रकार खारे पानी की झीलें राजस्थान में बनी। तो आप सभी को पता है कि खारे पानी की झील राजस्थान में टेथिस सागर के अवशेष है। जो थार का रेगिस्तान है लगभग इकसठ परसेंट वो पूरा का पूरा टेथिस का अवशेष है, आप ये ध्यान में रखें। और खारे पानी की जो झीलें हैं विशेष रूप से आप सांभर, लूणकरणसर, फलोदी, है ना, इनको आप जैसे बालोतरा में बहने वाली लूणी नदी, है ना, तो इन झीलों को आप ध्यान में रखें और इन इनसे संबंधित सवाल परीक्षा में पूछ लिया जाता है। आगे मैं दोस्तों बात करूं तो कालीबंगा के बारे में पिछली कक्षा में भी मैंने जिक्र किया था और आज थोड़ा जिक्र और कर लेता हूं। कालीबंगा हनुमानगढ़ जिले में स्थित है, ठीक है ना। पहले कालीबंगा के बारे में बात कर लेते हैं। कालीबंगा हनुमानगढ़ जिले में स्थित है और इस सभ्यता में खूबी यह रही कि इस निकासी, जल निकासी के लिए नालियां मिली, अन्नागार के बड़े बड़े कोठार मिले हैं, रसोई मिली, नगर की व्यवस्था सुरुचिपूर्ण सुवर्ण रूप से मिली, है ना। और यह जो सभ्यता है घग्गर नदी के किनारे अवस्थित थी।
ठीक है ना। अब बात आई घग्गर नदी की, तो घग्गर नदी के कई नाम हैं, दरस्वती नदी भी कहते हैं, सरस्वती नदी भी कहते हैं, घग्गर नदी भी कहते हैं ना। और धान का कटोरा जो गंगानगर कहा जाता है, तो यहाँ घग्गर नदी का ये मैदान है। आगे मैं बात करूं दोस्तों तो घग्गर नदी है वर्तमान में एक अंतःप्रवाही नदी मानी जाती है। हनुमानगढ़ में बहती हुई यह नदी अंतःप्रवाही हो जाती है और आंतरिक रूप से चलने वाली नदियों में मुख्य नदी यह मानी जाती है। आगे दोस्तों बात करूं मैं अभ्यारण्य के बारे में, राष्ट्रीय जो उद्यान है उनके बारे में बात करूं तो ध्यान में रखें, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान सवाई माधोपुर में है और रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य बूंदी में है। इन दोनों को आप ध्यान में रखें। रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान वर्तमान सवाई माधोपुर में है और रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य बूंदी में है। दोनों के बीच बाघों के आवागमन, जैसे रणथंभौर के जो बाघ है वो विषधारी में जा सकते हैं, रामगढ़ विषधारी में जा सकते हैं, और रामगढ़ विषधारी के जो बाघ है रणथंभौर में जा सकते हैं। दोनों के बीच बाघों के आगमन के लिए एक सुगम व्यवस्था बनाई गई है, जो उस व्यवस्था को संथाल सागर आखेट निषेध क्षेत्र की स्थापना की गई है। नाम है संथाल सागर। संथाल सागर आखेट निषेध क्षेत्र की स्थापना की गई है। यह करंट के क्षेत्र में देखें तो भी इंपॉर्टेंट है और राजस्थान जीके के क्षेत्र में देखें दोस्तों फिर भी यह बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल बनता है। इनको आप इंपॉर्टेंट मान लें और आगामी परीक्षा में यह सवाल टपकने वाला है, आप आराम से इनको याद कर लें। आगे मैं दोस्तों बात करूं दादू दयाल के संबंध में। दादू दयाल जी की जो मुख्य पीठ है वो नरैना में है। नरैना वर्तमान जयपुर में है, नरैना जयपुर में है। और दादू दयाल एक निर्गुण संत थे, मुख्य पीठ इनकी यहाँ नरैना में है। और परीक्षा में अक्सर ऐसा ही सवाल पूछा जाता है, कई बार सवाल आता है नरैना का संबंध है जयपुर से, या नरैना का संबंध है दादू दयाल से, या दादू दयाल की मुख्य पीठ है नरैना। इस तरीके से सवाल परीक्षा में देखने को मिलते हैं, चाहे कोई भी पेपर हो, अक्सर परीक्षा में ऐसे सवाल पूछे जाते हैं। राजस्थान जीके में ये पूछा जाता है। और इनके जो संप्रदाय है, एक तो है ब्रह्म संप्रदाय, इनको याद रखना, और पर ब्रह्म संप्रदाय दादू दयाल के अन्य जो नाम है इन नाम से जाना जाता है, ब्रह्म संप्रदाय और पर ब्रह्म संप्रदाय। सवाल ऐसा भी आ सकता है पर ब्रह्म संप्रदाय से संबंधित है, जिसमें एक दादू दयाल ऑप्शन होगा। दोस्तों इसमें मिस्टेक नहीं करना है, क्योंकि यह रिपीट होने वाले सवाल है। अगर रिपीट होने वाले सवाल गलत हो जाते हैं तो हम मेरिट से पिछड़ जाते हैं। रिपीट होने वाले 15-20% क्वेश्चन हर परीक्षा में आते हैं, घुमा फिरा के आते हैं। उन परीक्षा उन सवालों को हमें गलत नहीं करना है।
आगे दोस्तों मैं बात करूं अपने रामगढ़ शेरगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य की। शेरगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य बारां में स्थित है और इसे सर्पों की शरण स्थली कहा जाता है और ये प्रवण नदी के किनारे है। ये आप सभी को पता होगा, नहीं पता है तो आप नोट कर लें। शेरगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य बारां में है और इनको सांपों की शरण स्थली कहा जाता है और परवण नदी के किनारे ये बसा हुआ है शेरगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य। आगे मैं बात करूं दोस्तों जैतसागर झील के बारे में, तो जैतसागर झील है वो जैता मीणा ने बनाई थी। निर्माण करता है जैता मीणा और बूंदी में स्थित है। अब पूछ लिया जाता परीक्षा में जैतसागर झील के निर्माणकर्ता इनमें से कौन है, तो आप वहां जैत सिंह भी एक ऑप्शन होगा, जैत सिंह भी ऑप्शन होगा, जैता मीणा भी ऑप्शन होगा। तो आप जैत सिंह के चक्कर में मत रहना कि इनका निर्माण है वो जैत सिंह ने कराया है। यहाँ जैता मीणा आपका उत्तर दोस्तों सही होगा, क्योंकि यह कंफ्यूज करने वाला सवाल है। जैत सिंह नहीं करके आप जैता मीणा करें। और इनका समय है बारहवीं शताब्दी। बारहवीं शताब्दी ने बारहवीं शताब्दी में जैता मीणा ने जो बूंदी का तत्कालीन शासक था उसने जैत सागर झील का निर्माण कराया था। ये आप इतना ध्यान रखें दोस्तों। आगे मैं बात करूं आजादी के दीवाने अमरचंद बाठिया के बारे में। अमरचंद बाठिया आजादी के दीवाने हैं। ये बीकानेर के दोस्तों रहने वाले थे और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में ये प्रथम शहीद माने जाते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। प्रथम शहीद माने जाते हैं आजादी के दीवाने, और ये कई बार सवाल परीक्षा में आ चुका है। ये सवाल कई बार परीक्षा में आ चुका है और इनके नाम की आजादी की दीवाने नाम की किताबें भी छपी हुई है। और ये राजस्थान के बीकानेर के मूल निवासी थे, राजस्थान के बीकानेर के मूल निवासी से थे। और राजस्थान में ये अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी उसमें प्रथम शहीद ये माने जाते हैं दोस्तों। और इतना ही नहीं, इनको मंगल पांडे की संज्ञा दी गई है। इनको राजस्थान का मंगल पांडे भी कहते हैं। और भामाशाह के रूप में भी इनका नाम आगे है, इसलिए इनको द्वितीय भामाशाह के रूप में जाना जाता है। इन्होंने रानी लक्ष्मीबाई को आर्थिक सहायता दी थी। रानी लक्ष्मीबाई के बारे में आप जानते हैं, रानी लक्ष्मीबाई अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की एक वीरांगना थी जिसने अंग्रेजों से लोहा लिया था, उसको इन्होंने आर्थिक सहायता पहुंचाई थी। इसलिए बड़ी श्रद्धा के साथ अमर सिंह बाठिया को दोस्तों याद किया जाता है।
एक भामाशाह के रूप में याद किया जाता है। महाराणा प्रताप को जिस भामाशाह ने आर्थिक सहायता पहुंचाई थी, उसी प्रकार बीकानेर निवासी अमर सिंह बाठिया ने रानी लक्ष्मीबाई को आर्थिक सहायता पहुंचाई, इसलिए महत्वपूर्ण सवाल है, इनको आप याद रखें। आगे मैं बात करूं गिरी सुमेल के बारे में बात करूं, गिरी सुमेल का युद्ध है वो 5 जनवरी पंद्रह में हुआ था। ठीक है ना दोस्तों, शेरशाह सूरी और मालदेव के बीच में हुआ था। अब दोस्तों मैं आपसे यह कहना चाहता हूं कि आप जितने भी युद्ध है, महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण युद्ध है, उन युद्धों को उनकी तारीख है वो तारीख तक तक आप याद कर लें। परीक्षा में तारीख पूछी जाती है, अब सीधे सन नहीं पूछा जाता कि गिरी सुमेल का युद्ध पंद्रह सौ चौवालीस हुआ और आपके सामने छह जनवरी पंद्रह सौ चौवालीस भी होगा, पांच जनवरी पंद्रह सौ चौवालीस भी होगा, सब पंद्रह सौ चौवालीस हो गए। आप तारीख याद करें, तारीख नोट करें। और यह सवाल कई बार परीक्षा में आ चुका है, ऐसे सवाल आपके गलत नहीं होने चाहिए। और मालिक से मैं यही दुआ करता हूं कि पढ़ने वाले जितने भी विद्यार्थी हैं वो आराम से पास हो। आगे मैं अंतिम जो प्रश्न आज ले रहा हूं इस कक्षा में, वो प्रश्न है वीर विनोद के रचयिता के रूप में। वीर विनोद के रचयिता कवि श्यामल दास है। वीर विनोद के रचयिता कवि श्यामल दास को माना जाता है और ये प्रश्न हर बार परीक्षा में रिपीट होता है दोस्तों, हर बार परीक्षा में ये सवाल रिपीट होता है। वीर विनोद के रचयिता कौन है या वीर विनोद के रचयिता इनमें से हैं, तो ऐसा सवाल परीक्षा में आता है, आप इनको याद रखें। आज इतना ही, क-, कल मैं नई कक्षा के साथ फिर से हाजिर होऊंगा, तब तक मुझे इजाजत दीजिए। हाँ, इस चैनल को दोस्तों ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट देकर भी बताएं आपको कैसा लगा। मुझे अगर कोई सजेशन देना चाहते हैं तो भी आप सजेशन, सजेशन दें, मैं आपका सजेशन सहर्ष स्वीकार करने की कोशिश करूंगा। धन्यवाद, नमस्कार, आज इतना ही।